जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों Pension जाते समय जो Commutation वैल्यू होती है, जो पेंशनर कम्यूट करते हैं अपनी Pension का कुछ हिस्सा, उसके बारे में आज मैं मेरे व्यूवर्स के इतने सारे कमेंट्स थे, इतने सारे क्वेश्चन थे, आज मैं उन सब का जवाब लेकर आया हूँ। क्वेश्चन क्या थे? किसी का क्वेश्चन ये है कि मैंने पहले 20% कम्यूट किया है, क्या बाकी का Commutation अब और कर सकता हूँ? मैंने Pension जाते समय कम्यूट नहीं किया था, क्या मैं बाद में कम्यूट कर सकता हूँ? ये Commutation पे कितने परसेंट ब्याज मिलता है? इस Commutation पर कितने परसेंट ब्याज कटता है? क्या 15 साल पूरे होने के बाद हमको अपना कम्यूट वैल्यू Pension में ऐड करवाने के लिए कुछ करना पड़ता है या ये स्वतः ही हो जाता है? Commutation लेने के क्या-क्या फायदे हैं? क्या Commutation लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? अगर किसी एम्प्लॉयज़ की सर्विस के दौरान डेथ हो जाती है तो क्या उसकी फैमिली को Commutation मिल सकता है? दोस्तों इस तरह के बहुत सारे मेरे व्यूवर्स के सवाल आए हैं। आज मैं एक-एक करके सबको बताऊंगा किस तरीके से आप कम्यूट कर सकते हैं, कितना कर सकते हैं, कब-कब कर सकते हैं, Commutation टेबल में क्या दिया है, Commutation फॉर्मूला क्या है, ये सब एक-एक करके मैं आपको बताऊंगा। और कितने परसेंट ब्याज के साथ आपसे रिकवरी होती है, क्या है इसका एग्जैक्ट प्रोसीजर, ये सब आप देखेंगे आने वाली 2-3 मिनट के अंदर अंदर। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए, ये आपके सामने Commutation टेबल है, यानी कि इस टेबल में एज नेक्स्ट बर्थडे एक जो पहला कॉलम है उसमें एक नंबर दिया हुआ है, यानी कि अगले आपके आने वाले जन्मदिन पर आपकी उम्र कितने साल की हो जाएगी वो इस कॉलम में आप देखेंगे। इसके बाद उस कॉलम में आपकी जो Commutation वैल्यू है कितनी आपको मिलेगी, जब आप Commutation कैलकुलेट करेंगे तो ये फिगर उस समय आपको काम आएगा। यानी कि इस टेबल में दो चीज़ दी गई है, एक आपका बर्थडे यानी जब आप रिटायर्ड होते हैं उस Retirement होने के बाद आपका नेक्स्ट डे बर्थडे जो आता है उस दिन आपकी कितनी उम्र है और उस उम्र में आपको जो आपकी परचेस वैल्यू है Commutation की वो कितनी है वो आपको यहाँ मिलेगा। तो इस तरीके से पहले ये कॉलम में है, उसके बाद देखेंगे दोस्तों फिर ये एज के बाद पूरी टेबल ये आपको दी गई है। ये तो टेबल का महत्व है दोस्तों आपके लिए।
और अब आपने फॉर्मूला जानना है कि किस तरीके से आप अपना Commutation निकालेंगे और क्या है उसका एग्जैक्ट फॉर्मूला। अब वो देखिए, तो देखिए दोस्तों आपके सामने formula for working out commuted value of pension ये आपके सामने दिया हुआ है। इसमें क्या है, सबसे पहले amount of pension to be commuted, यानी कि आप कितनी परसेंट अपनी Pension का हिस्सा कम्यूट करना चाहते हो। वैसे आप 50% तक कम्यूट कर सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप Commutation का 50% पोर्शन ही लो। आप चाहें तो 20% भी ले सकते हैं, 30% भी ले सकते हैं, 25% भी ले सकते हैं, जितनी आपको रिक्वायरमेंट है उतना ले सकते हैं। और अगर नहीं लेना चाहते तो नहीं भी ले सकते हैं। मैंडेटरी नहीं है कि आपको कम्यूट करना है, ये ऑप्शनल है, आपको आपकी सुविधा के अनुसार डिसीजन लेना है। दूसरा देखिए इंटू ट्वेल्व, यानी कि ये फॉर्मूला है। पहले आपकी Commutation का जो पोर्शन आपने Pension का कम्यूट करना है वो अमाउंट, उसके बाद फिर आपका इंटू ट्वेल्व यानी बारह साल तक के लिए, into purchase value for age next birthday, जैसा मैंने आपको Commutation टेबल में बताया था उसी तरीके से ये आपकी Commutation टेबल है। मान लीजिए कि आप इकतालीस साल की उम्र पर हैं, उस समय आपकी जो परचेस वैल्यू है वो है 9.075, तो आपने इसको फॉर्मूला में फिलअप करना है, तब आपकी वैल्यू निकल कर आएगी। अब कैसे कैसे करते हैं एक बार देखिए दोस्तों। आपका मान लीजिए कि at the time of retirement आपकी तीस हज़ार बेसिक Pension बनती है, हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं सिंपल सा तीस हज़ार, और आप उसमें से पंद्रह हज़ार मैक्सिमम आप कम्यूट कर सकते हैं फिफ्टी परसेंट के हिसाब से। तो अब देखिए दोस्तों फॉर्मूला के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं। मान लीजिए कि आपकी at the time of retirement तीस हज़ार बेसिक Pension बनती है, तो आपकी फिफ्टी परसेंट कम्यूटेड वैल्यू जो Pension की बनी वो बनी पंद्रह हज़ार, और आप फिफ्टी परसेंट ही अपना कम्यूट करना चाहते हैं। तो देखिए उसके हिसाब से आपको कितना पैसा मिलेगा Commutation का, यानी कि आपकी पंद्रह हज़ार कम्यूटेड वैल्यू हो गई दोस्तों इंटू ट्वेल्व जो आपके फॉर्मूला में दिया हुआ है, यहाँ देखिए into purchase value for age next birthday, यानी कि आप जब रिटायर्ड हुए थे तो आप चालीस साल की में रनिंग हो रहे थे, तो आपका अगला जब बर्थडे आता है जन्मदिन, तो उस दिन आपकी उम्र हो जाती है इकतालीस साल। ये एक एग्जाम्पल है, आपकी तैंतालीस भी हो सकती है, अड़तालीस भी हो सकती है, पचास भी हो सकती है, चौंतीस भी हो सकती है, वो आपको टेबल में मिल जाएगा। तो इसकी परचेस वैल्यू कितनी हुई इकतालीस साल पर नाइन पॉइंट जीरो सेवन फाइव। तो अब आप यहाँ पर फीड कीजिए नाइन पॉइंट जीरो सेवन फाइव, अब इसके बाद इसको कैलकुलेट कर दीजिए तो आपका इस तरीके से जो कम्यूटेड पैसा है जो आपको मिलने वाला है वो निकल के आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से इनकी जो कम्यूटेड वैल्यू निकल के आई वो आई सोलह लाख तैतीस हजार और पाँच सौ रुपये, यानी कि ये अमाउंट इनको Commutation के रूप में मिलेगा। अब यहाँ सवाल ये आता है कि इसकी रिकवरी कैसे होगी। ये रिकवरी पंद्रह हजार जो आपकी ये कम्यूटेड वैल्यू है ये आपकी आने वाले पंद्रह साल तक हर महीने आपसे काटी जाएगी। यानी कि आपको मिला तो है बारह साल के लिए, लेकिन आपसे रिकवरी होगी पंद्रह साल तक। अब यहाँ पर लोग पूछते हैं कि ये कितने परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से काटा जाता है हमसे। तो दोस्तों आज अगर आप कैलकुलेट कीजिए, इसको समझने की कोशिश करें कि यानी कि ये अमाउंट, ये जो अमाउंट है आपके सामने सोलह लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ, आप सपोज करो कि बैंक से आज सोलह लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये लोन पर लेते हो, तो बैंक आपसे कितने परसेंट ब्याज पर काटता है। आप बैंक के जो कैलकुलेशन का जो फॉर्मूला है उसमें इसको रखें और उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट डाल दीजिए। आज का जो अब चल रहा है करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, उसके हिसाब से जब कैलकुलेट करके आएगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपका जो ये Commutation वैल्यू है, आज जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है ऑलमोस्ट वो लगभग बराबर है। थोड़ा सा बैंक का रेट कम है, लेकिन यहाँ आपसे थोड़ा सा रेट ज़्यादा लिया जा रहा है। लेकिन यहाँ फ़ायदा क्या हो रहा है, आपको कोई डॉक्यूमेंटेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। At the time of retirement आपको ये सब आपके हाथ में पैसा मिल रहा है। दूसरा, अगर कर्मचारी के साथ कुछ इंसिडेंस हो जाता है तो उसकी फैमिली से इस पैसे की रिकवरी नहीं की जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जिस तरीके से आप लोन लेते हो और उस लोन को इंश्योर्ड करा देते हो तो वो लोन भी आपकी फैमिली से रिकवर्ड नहीं होता है। उसके लिए थोड़ा सा चार्ज लगता है, लेकिन वहाँ भी आप अपने लोन को इंश्योर्ड करा सकते हो। दोनों ऑप्शन हैं, अगर आपको ज़रूरत है तो ले सकते हो, ज़रूरत नहीं है नहीं लेना, क्योंकि ये अमाउंट जब आपकी Pension में आएगा तो वहाँ भी आप इनकम टैक्स के दायरे में भी आ सकते हो। अगर आपने Commutation का पैसा लिया हुआ है तो आपका इतना पैसा पंद्रह साल तक के लिए आप इनकम टैक्स के दायरे से भी बच जाते हो। दूसरा, आप इस पैसे को इन्वेस्ट करके यूज भी कर सकते हो अगर आपको ज़रूरत है। At the time of retirement कर्मचारी के सामने बहुत सारी जिम्मेदारियां आती हैं, जैसे उनके बच्चे उस समय सेटलमेंट की फाइनल स्टेज में चल रहे होते हैं, पढ़ाई के लिए होते हैं, शादी के लिए होते हैं, या फिर अपना घर बनाना है, रीसेटलमेंट का है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको उस समय ये मजबूर करती हैं, पैसा उस समय आपके हाथ में होना चाहिए। अगर ऐसी ज़रूरत है तो आप ज़रूर लीजिए, अगर नहीं है, आप मैनेज कर पा रहे हैं तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आप लो। आपने Pension जाते समय अगर Commutation नहीं लिया और बाद में आपको ज़रूरत पड़ी कि नहीं मुझे रिक्वायरमेंट है चाहिए, तो आप बाद में भी Commutation ले सकते हो, ये भी ऑप्शन है। लेकिन उसके लिए अगर आप एक साल के बाद Commutation लेते हो तो उसमें आपको एडिशनल मेडिकल एग्जामिनेशन करा के देना होगा। अगर एक साल के अंदर अंदर लेते हो Retirement आने के बाद, तो आपको मेडिकल कराने की भी ज़रूरत नहीं है। और Pension के टाइम पर आते हो तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, जैसे ही आप Pension आते हो आपके पीछे पीछे आपके साथ ही आपका Commutation का पैसा मिल जाता है। कभी-कभी दो चार महीने छः महीने तक भी लग जाते हैं, अदरवाइज एक से दो महीने के अंदर मिल जाता है। और अब आने वाले समय में तो आपको तुरंत ही मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से Pension डिसबर्समेंट का प्रोसीजर स्पर्श डेवलप हो रहा है, आपको साथ ही साथ ये मिलेगा। अभी कुछ लोगों का सवाल था, क्या कर्मचारी की डेथ के बाद उसकी फैमिली को Commutation मिलेगा? नहीं, उनके लिए ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है। एक और सवाल था कि क्या एक बार हमने मान लीजिए दस परसेंट Commutation लिया है या बीस परसेंट लिया है, अब हमको ज़रूरत है तो बाकी का Commutation ले सकते हैं? नहीं, ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है, आपको एक बार में ही लेना है, दोबारा आप इस तरीके से नहीं ले सकते। और दोस्तों इस तरीके के और भी आपके जहन में कुछ क्वेश्चन आ रहे होंगे, वो आप कमेंट्स बॉक्स में डाल सकते हैं, उनका रिप्लाई आपको मैं वहां कर दूंगा। और दोस्तों इससे रिलेटेड फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन मैं आप देख सकते हो, वहाँ बहुत सारी एक सीरीज है, क्या-क्या उसमें कंडीशंस हैं, आप वो भी पढ़ सकते हो। उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से भी स्टडी कर सकते हो। और दोस्तों मैं ये टेबल का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इस टेबल की भी स्टडी कर सकते हो। एक जवान का क्वेश्चन था कि ज़्यादा सर्विस करने के बाद Commutation ज़्यादा मिलता है या कम सर्विस करने में Retirement आते समय Commutation ज़्यादा मिलता है। तो दोस्तों ये दोनों में थोड़ा सा अंतर है। अगर आप जितनी कम एज में Retirement आते हैं तो आपका परचेस वैल्यू उतना ज़्यादा होता है और आप जितनी ज़्यादा एज में Retirement आते हैं उस समय आपका परचेस वैल्यू कम होता है, लेकिन उस समय आपकी कम्यूटेड वैल्यू ज़्यादा होती है। तो कम एज वालों को ज़्यादा पैसा मिलता है, ज़्यादा सर्विस करके आने वालों की अपेक्षा परचेस वैल्यू के हिसाब से, और उनसे रिकवरी कम होती है क्योंकि उनकी जो कम्यूटेड वैल्यू है वो कम होती है। तो दोस्तों ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में। फिर मिलेंगे किसी अन्य जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।